पूरे मामले का परदा फाश करने में रूर की ऐसो परबारी जहांगीर अली और उनकी टीम की भूमी का एहम रही आपको बता दे कि दो दिन पूरू रूर की के राज युहार के पास करने के खेट में खून से लगपत एक अग्याद सव मिला था हाला कि सव के पास पोई ऐसी चीज नहीं मिल पाई जिसके उसकी सिनाक तो हो सके पुलिस ने सव को पोस्ट माटम के लिए अस्पिताल घुजवा दिया था मामला हत्या का लग रहा था जिसके मत के नजर पुलिस ने घटना के खुलासे को लेकर परभारी निरुक्षक को 48 कुंटे का अर्टिमेटम दिया था पुलिस ने घटना को अंजाम देने वाले आरोपी सही चार आरोप्यों को धर्दबोचा साथ ही घटना में पजूपति सामान भी बरामत कर लिया घटना का खुलासे करते हुए एससपी अजे सिंग में बताया कि मिर्तक की सिनाक्त सचिन पूर्फ काका निवासी मोहनपूरा मोहमधपूर भूड़की के रूप में हुवी थी को एक अग्याद डेट बॉड़ी की सूशना मिली थी जिस पर काफी गंभीर चोटे लगी थी जिससे मृत्य हुई थी उस व्यक्ति की जो है शिनाक करते हुए पुलिस ने मैनद के दौरा सचिन के रूप में की गई जो लोकल निवासी है साथी साथ इस संबन में और जानकारी की कि तो पता चला कि शादाब व्यक्ति के साथ वो कुछ दिनों से गया हुआ था और तूर में भी इसका विवाद था इस पर पुलिस टीबो ने अपनी छानमीर की और इसके बाद तीन लोग को इस पर रूंड अप किया जिनसे सब्सक्राइब और जो अभी जो मृतक की मुडशाइकल थी वो भी गौतम नाम के विक द्वारा वहां संबाद में ले जाए गई जो सीटीवी फुटेज और अधार पर जिसको बरामत करके उसको भी गिरुफतार कर लिए गया तो टोटल चार लोग की गिरुफतारी की करेंगे कि जो नसे के जो प्रवेर्ट